साथ नई कम्पनियों की ये शुरुवात देश की इसी संकल्प यात्रा का हिस्सा है। ये निर्णे पिछले 15-20 साल से लटका हुआ था। मुझे पूरा भरोसा है कि ये सभी साथ कम्पनियां आने वाले समय में भारत की सैन्य ताकात का एक बहुत बड़ा आधार बनेगी। साथियों हमारी ओर्निनेंस फेक्टरीज कभी दुनिया की शक्तिसाली संस्ताव में गिनी जाती थी। इन फेक्टरीज के पास सो डेड़ सो साल से भी ज्यादा का अनुभव है। विश्व युद्ध के समय भारत की ओर्निनेंस फेक्टरीज का दमखम दुनिया ने देखा है। हमारे पास बहतर संसाधन होते थे। वर्ल क्लास कील होता था। आजादी के बाद हमें जरूरत थी इन फेक्टरीज को अपग्रेड करने की। नू एज टेक्नोलोजी को अपनाने की। लेकिन इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया गया। समय के साथ भारत अपनी सामरी जरूरतों के लिए विदोईश्रों पर निर्भर होता गया। इस्तिती में परिवर्तन लाने में ये नई साथ डिफेंस कमपनियां बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी। साथियों, आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट देश का लक्ष भारत को अपने दम पर दुनिया की बड़ी सैन्य ताकत बनाने का है। भारत में आधुनिक सैन्य इंडिस्ट्री के विकास का है। पिछले साथ वर्षों में देश ने मेक इन इंडिया के मंत्र के साथ अपने इस संकल्प को आगे बढ़ाने का काम किया है। आध देश के डिफेंस सेक्टर में जितनी ट्रांसफरंसी है, ट्रस्ट है और टेक्नोलोजी डिवन एप्रोच है उतनी पहले कभी नहीं थी। आजादे के बाद पहली बार हमारे डिफेंस सेक्टर में इतने बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं, अटकाने लटकाने वाली नीतियों की जगह सिंगल विंडो सिस्टिम की व्यवस्ता की गई है। इससे हमारे इंडुस्ट्री का कॉंफेंस बड़ा है। हमारी अपनी भारत की कमपनियों ने डिफेंस इंडुस्ट्री में भी अपने लिए संभावनाय तलाशना शुरू किया है। और अब प्रावेट सेक्टर और सरकार साथ मिलकर राष्ट्र रक्षा के मिशन में आगे बढ़ रहे हैं। यूपी और तमिन लाडु के डिफेंस कोरिडोर्स का उधारन हमारे सामने है। इतने कम समय में बड़ी-बड़ी कमपनियों ने मेक इन इंडिया में अपनी रूची दिखाई है। इससे देश में युवाओं के लिए नए आउसर भी तैयार हो रहे हैं। और सप्लाई चेन के रूप में कई MSME इसके लिए नई संभावनाय बन रही है। देश में जो नितिकत परिवर्तन किया है उसका परणाम है।